हेलो फ्रेंड्स, आज हम mahendragiri के क्वेश्चन fitter exam paper के आगे के क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, जो नेक्स्ट एग्जाम के लिए भी मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। तो हम अगला क्वेश्चन देखते हैं कि नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास कौन सा है। पहला क्वेश्चन है हमारा, इंडेक्सिंग हेड गियर अनुपात है, इंडेक्सिंग हेड के गियर का अनुपात कितना होता है? ठीक है, तो पचास से वन, चौदह से वन, थर्ड है चालीस से वन। इसका राइट आंसर क्या होगा? Option number C is correct answer, चालीस रेशो वन होता है। ठीक है, इंडेक्सिंग हेड गियर का रेशो कितना होता है? Option C is correct answer, चालीस रेशो वन होता है। ओके, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, मशीनरी की समतलता के लिए खाली स्थान का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, पहला ऑप्शन है स्केल, सेकंड ऑप्शन है स्पिरिट लेवल, थर्ड है बेवल प्रोटेक्टर, फोर्थ है गेज ब्लॉक। तो इसका राइट आंसर क्या है? समतलता चेक करने के लिए किसका यूज करते हैं? स्पिरिट लेवल का यूज करते हैं। ठीक है, answer B is correct answer. आपको ड्राइंग में इस स्पिरिट लेवल को दिखाया गया है कि स्पिरिट लेवल किस प्रकार का होता है। इसका यूज हम स्पिरिट लेवल का यूज करते हैं मशीन की समतलता को चेक करने के लिए स्पिरिट लेवल का यूज करते हैं। ओके, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, फाइल के हिस्से हैं खाली स्थान है जो हैंडल में फिट बैठता है, यानी फाइल का वह कौन सा हिस्सा है जो हैंडल में फिट बैठता है? ऑप्शन है हील, सेकंड है पॉइंट, थर्ड है टैंक, फोर्थ है एज। तो इसका राइट आंसर क्या है? Answer C is correct answer, tang. ठीक है, फाइल का टैंक जो पार्ट है वो हैंडल में फिट बैठता है, ये आपको ड्राइंग में दिखाया गया है। ठीक है, फाइल का टैंक जो हैंडल में फिट बैठता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, खुरदरी रेती पर कितने दांते को काटा जाता है? ठीक है, यानी रफ फाइल में कितने टीथ होते हैं? ठीक है, तो रफ फाइल में कितने दांते को काटा जाता है? तो इसका राइट आंसर है हमारा option number A is correct answer, बीस से पच्चीस दांते प्रति इंच काटे जाते हैं। ठीक है, रफ फाइल में कितने दांते प्रति इंच काटे जाते हैं? तो बीस से पच्चीस दांते प्रति इंच काटे जाते हैं। ओके, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा ट्वेंटी फाइव नंबर का क्वेश्चन है, एकल कट फाइल में दांत को मध्य रेखा के खाली स्थान कोण में काटा जाता है, यानी सिंगल कट में दांते मध्य रेखा से सेंट्रल लाइन से कितने डिग्री के एंगल में कटे होते हैं, ठीक है। तो हमारा इसका राइट आंसर है option number C is correct answer, साठ डिग्री, ठीक है। सिंगल कट में कितने डिग्री में दांत कटे होते हैं? साठ डिग्री में। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, चिकन कर्तन क्रिया के लिए खाली स्थान रेतन किया जाता है, यानी कि स्मूथ कटिंग के लिए हम किसका यूज करते हैं? तो स्ट्रेट फाइलिंग, सेकंड है क्रॉस फाइलिंग, थर्ड है ड्रा फाइलिंग, फोर्थ है नन ऑफ एबव। तो इसका राइट आंसर है option C is correct answer है, ठीक है। स्मूथ कटिंग के लिए हम किसका यूज करते हैं? Option C is correct answer, draw filing, ठीक है। स्मूथ कटिंग के लिए किसका यूज करते हैं? ड्रा फाइलिंग। ये आपको ड्राइंग में दिखाई गई है कि ड्रा फाइलिंग कैसे करते हैं। ओके गाइस, ये ड्रा फाइलिंग को हम इस प्रकार से करते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, फाइल के दंत में अटका हुआ धात्विक कण जॉब की सतह पर खरोच पैदा करता है, इस दोष को क्या कहते हैं? ठीक है, पहला ऑप्शन है लोडिंग, थर्ड ऑप्शन है पिनिंग फॉल्ट, थर्ड है ड्रेसिंग और फोर्थ है नन ऑफ एबव। तो इसका राइट आंसर क्या है? Option B is correct answer, pinning fault, ठीक है। पिन बंधक दोष कहते हैं। अगर फाइल में धातु का कण फंस जाए तो उसे हम कहते हैं पिनिंग फॉल्ट, ठीक है। Answer B is correct answer. Drawing में दिखाया गया है कि उसको हम किसका कैसे निकालते हैं अगर कोई धातु का कण फाइल के दांतों के बीच फंस जाता है तो। अगला क्वेश्चन है, गोल या वक्र सतहों की स्क्रैपिंग करने के लिए तीक्ष्ण कोनों तथा बरों को हटाने के लिए कौन से स्क्रैपर का प्रयोग करते हैं? पहला ऑप्शन है फ्लैट, थर्ड है सेकंड है ट्रायंगुलर, फोर्थ है हाफ राउंड और डी है नन ऑफ एबव। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी, ट्रायंगुलर स्क्रैपर का यूज करते हैं, ठीक है। ये आपको ट्रायंगुलर स्क्रैपर दिखाया गया है कि ट्रायंगुलर स्क्रैपर इसका यूज इस टाइप से होता है, इसका यूज हम करते हैं कोनों से बर को हटाने के लिए किसका यूज करते हैं? ट्रायंगुलर स्क्रैपर। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, अगला क्वेश्चन है, कास्ट और नर्म सीट कार्यों में खालिस्तान ड्रिल का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। पहला ऑप्शन है ट्विस्ट ड्रिल, सेकंड है फ्लैट ड्रिल, थर्ड है स्ट्रेट फ्लूटेड ड्रिल। तो इसका राइट आंसर क्या है? Option B is correct answer, flat drill का यूज करते हैं। लकड़ी वर्क के लिए हम कौन से ड्रिल का यूज करते हैं? फ्लैट ड्रिल का यूज करते हैं, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ये आपको फ्लैट ड्रिल दिखाया गया है कि किस टाइप से होता है फ्लैट ड्रिल।
ओके, इसके बाद हम फ्लैट ड्रिल, ये है इसका आंसर। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। एट हेड ड्रिल की औसत कोण और कटिंग कोर का कोण कितना होता है? Lip angle of angle cutting edge कितना होता है? पहला है 181, 128, थर्ड है 108 और फोर्थ है 118। तो इसका राइट आंसर क्या है? Option D is correct answer. कितना होता है? 118 डिग्री। ठीक है, एंड ड्रिल के औसत का कटिंग कोण कितना होता है? 118 डिग्री। आपको ड्राइंग में दिखाया गया है कि ड्रिल का कटिंग एंगल कितना होता है, 118 डिग्री। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, अक्षीय दिशा में ड्रिल की कटाई की गहराई को क्या कहते हैं? ठीक है, depth of cut by drill in axis direction. पहला है कटिंग स्पीड, सेकंड है फीड, थर्ड है आरपीएम और फोर्थ है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या है? Option B is correct answer. उसे हम क्या कहते हैं? फीड। अक्षीय दिशा में ड्रिल की कटाई की गहराई को हम क्या कहते हैं? फीड कहते हैं। आपको ड्राइंग में दिखाया गया है, एक्सिस में हम ड्रिलिंग करते हैं तो उसे हम क्या कहते हैं? फीड कहते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक सूत्र में कटिंग चाल pi D N upon sixty के बराबर है। डी एम एम में ड्रिल का व्यास को दर्शाता है, एन घूर्णन प्रति मिनट को दर्शाए तो, तो कटिंग स्पीड क्या होगी? ठीक है, क्या होगी? Option B is correct answer, millimetre per second होगी। ठीक है, इसका राइट आंसर क्या है? मिलीमीटर पर सेकेंड। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारी कार्यों के लिए इस्तेमाल किए जाने वाला ड्रिलिंग मशीन कौन सा होता है? हैवी जॉब्स के लिए हम कौन सी ड्रिलिंग मशीन का यूज करते हैं? तो इसका राइट आंसर क्या है? Option C is correct answer. कौन सी ड्रिलिंग मशीन का यूज करते हैं? रेडियल ड्रिलिंग मशीन का यूज करते हैं। किसका यूज करते हैं? रेडियल ड्रिलिंग मशीन का यूज करते हैं। आपको ड्राइंग में दिखाई गई है रेडियल ड्रिलिंग मशीन की रेडियल ड्रिलिंग मशीन ये इस टाइप की होती है। इसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ये है रेडियल ड्रिलिंग मशीन। हम इसका यूज हम करते हैं भारी जॉब के कार्यों के लिए रेडियल ड्रिलिंग मशीन का यूज करते हैं। अगला क्वेश्चन है, टेपर कॉटर द्वारा टेपर सेंक ड्रिल को तुर्क छिद्र से बाहर निकाल ले जाने को हम कहते हैं, किसका यूज करते हैं? तो ड्रिफ्ट का यूज करते हैं, ड्रिल ड्रिफ्ट का यूज करते हैं। Option C is correct answer है। ठीक है, ड्रिफ्ट को ड्राइंग में दिखाया गया है कि ड्रिफ्ट किस टाइप से होती है। ए है ड्रिल ड्रिफ्ट। ड्रिल ड्रिफ्ट कौन से मेटल की बनी होती है? तो माइल्ड स्टील की बनी होती है ड्रिल ड्रिफ्ट। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, इलेक्ट्रॉनिक्स उपकरण में इस्तेमाल किए जाने वाले पेंचों को कसने में प्रयोग किए जाने वाला स्टार या क्रॉस खांचेदार हेड वाला पेंचकस होता है। तो किसका यूज करते हैं? इसका राइट आंसर क्या है? Phillips screwdriver. Option D is correct answer. ठीक है, किसका यूज हम करते हैं? फिलिप्स स्क्रू ड्राइवर का यूज करते हैं। ठीक है, ड्राइंग में दिखाया गया कि फिलिप्स स्क्रू ड्राइवर कौन कैसा होता है। ठीक है, तो इलेक्ट्रॉनिक्स उपकरण में हम किसका यूज करते हैं? फिलिप्स स्क्रू ड्राइवर। ये आपको दिखाया गया कि फिलिप्स स्क्रू ड्राइवर ये इस प्रकार का होता है, इसका यूज हम करते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, ग्रिपिंग नट्स के लिए इस्तेमाल किए जाने वाले प्लायर्स जो संकीर्ण और निचले जगहों पर लगे होते हैं उसे हम क्या कहते हैं? तो उसको हम क्या कहते हैं? इसका राइट आंसर है option D is correct answer, nose plier. क्या कहते हैं? Nose plier. ग्रिपिंग नट के लिए इस्तेमाल किए जाने वाले प्लायर्स जो संकीर्ण और निचले जगहों पर लगे होते हैं उसे हम क्या कहते हैं? नोज प्लायर। ठीक है, ये है हमारा नोज प्लायर। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। निचले स्थानों में आरोपित नट बोल्ट को फेरने के लिए प्रयोग किए जाने वाला स्पैनर कौन सा होता है? ठीक है, तो कौन से स्पैनर का यूज हम करते हैं? बॉक्स स्पैनर का यूज करते हैं। निचले स्थानों में आरोपित नट बोल्ट को टाइट करने के लिए हम किसका यूज करते हैं? बॉक्स स्पैनर का यूज करते हैं। आप option C is correct answer है। आपको ड्राइंग में दिखाया गया है कि बॉक्स स्पैनर किस टाइप से होता है। ये है बॉक्स स्पैनर, इसका यूज हम करते हैं निचले स्थानों में नट बोल्ट को फेरने के लिए। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अगला क्वेश्चन है थर्टी एट नंबर का, बड़े व्यास के पाइप को फेरने के लिए इस्तेमाल किए जाने वाला रेंच होता है। तो एडजस्टेबल रेंच, सेकंड है पाइप रेंच, थर्ड है स्ट्रिप रेंच और फोर्थ है चेन रेंच। तो हम किसका यूज करते हैं? Option D is correct answer है। किसका यूज करते हैं? चेन रेंच का यूज करते हैं। बड़े व्यास के पाइप को फेरने के लिए किस रेंच का यूज करते हैं? तो चेन रेंच का यूज करते हैं। बड़े व्यास के पाइप को टाइट करने के लिए, घुमाने के लिए हम कौन से पाइप रेंच का यूज करते हैं? चेन पाइप रेंच का यूज करते हैं। ये आपको ड्राइंग में दिखाया गया है चेन पाइप रेंच किस टाइप से होता है। इसमें हम चेन के द्वारा पाइप को होल्ड करके इसको मूव करते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, ओके, थर्टी नाइन नंबर का है, डाइंग एक ऑपरेशन है जो डाई क्या करता है, ठीक है, इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है, गोल छड़ या बोल्ट के बाह्य चूड़ी को काटने के लिए डाई का प्रयोग करते हैं। ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या होगा, डाई ऑपरेशन का यूज कहाँ पर करते हैं, गोल छड़ या बोल्ट के बाह्य चूड़ी को काटने के लिए डाई का प्रयोग करते हैं। ये आपको एक्सटर्नल थ्रेड कटिंग दिखाया गया है, डाई के द्वारा कैसे काटते हैं ड्राइंग में। ठीक है, तो इसका डाई का यूज हम कहाँ करते हैं, बाहरी थ्रेड काटने के लिए। राड या फिर हम बोल्ट पे थ्रेड काटने के लिए किसका यूज करते हैं, डाई का। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऊर्ध्वाधर क्षैतिज कोणीय स्थिति में जॉब की ग्रिपिंग के लिए कौन सी बाइस का यूज करते हैं। ठीक है, तो किस बाइस का यूज करते हैं, bench vice, swivel vice, machine vice और फोर्थ है यूनिवर्सल मशीन वाइस। तो हम इसका राइट आंसर क्या होगा, option D is correct answer. किसका यूज करते हैं, यूनिवर्सल मशीन वाइस का यूज करते हैं। ठीक है, आपको ड्राइंग में यूनिवर्सल मशीन वाइस दिखाई गई है कि किस टाइप से होती है। ओके, इसके बाद आपके ट्वेंटी क्वेश्चन और बचे, तो इस, इसके बाद नेक्स्ट वीडियो में पूरे ट्वेंटी क्वेश्चन कवर करेंगे। ओके।